जलब शॉजपुर के ग्राम डगीचा में स्कूलोंक में टीसी के नाम पर वसूली की जाने का माम्ला सामने आए हैं मोहन बढ़ोदिया विकासखन के ग्राम पंचायत डगीचा के प्राइविट संस्था एकलवे अकैडमी स्कूल में संचालक प्राचारे द्वारा मनमानी फीस वसूल रहे हैं इसे गाव के पालग पर बच्चे अधिक परिशान हो चुके हैं पालगों के द्वारा स्कूल की फीस भी जमा होने के बाद स्थानांतरिन प्रमान पत्र नहीं दिये जा रहे हैं पैसा नहीं देने पर विध्यार्थियों को घुमा जा रहा है जिसे परिशान होकर शिव नारायन एवं देव करन पिता मान सिंग ने कलेक्टर विकास खन मोहन बड़ो दिया के जिलाशिक्षा अधिकारी को इसकी शिकायत आविदन दे कर दी जहां कुर्णा महमारी में बेरोजगार गरी परिवार के बच्चे केवल टीसी के लिए कहां से दे पाएंगे इसे परिशान पालको वब बच्चों ने कलेक्टर वजिलाशिक्षा अधिकारी को ग्यापन सौब कर कारवे की जाने की मांग की है पालक शिवनरायन देवकर ने बता की प्राचारे द्वारा पढ़ाई कर कोई ध्यान नहीं दिया जाता और शराप पी कर स्कूल में आते हैं इसे पालकों में काफी नरास की है यहां इसलिए आये हैं कि यहां पे हमारे बच्चे परिशान हो रहे हैं टीसी के लिए टीसी मास्टर दुआरा मांगी जाने पर मास्टर केता है कि कल देंगे परसो देंगे पूरानी फिस बकाया पेस बकाया है पेस पर जमा कर दी आलरेडि वो तो सराब बी मस्टर है और सराब पीकर दबल से फीस मांगने कोशिस कर रहा है डबल फीस बाकि रही नहीं तो देंगे कहां से अपन थे बिलकुल तो यह क्या आपसे पेसो की मांग कर रहा है गया टीश निकालने के बाए पैसे अच्छा तो अभी आप क्या चाते हैं अपनी चाते हैं यह टीसी के रिमांग करिए अगली सिक्षा का अध्यां के लिए सब्सक्राइब अभी तक उसने पांच दिन पहले से बोल रहा है कल वुदू हुआँ अभी तक पिसी ने उसने यह में शिकायत करने के जिन लिए जिला सिक्षा अधिकारी जिला सिक्षा अधिकारी स्रीमान कलेक्टर मोहदय और विकासखंड समन्वाइक इस्त्रोत अधिकारी बियार्ची मोहदय और विकासखंड सिक्ष्याधिकारी मोहदय को मैंने सिखायप किये जिसकी प्राप्ति मेरे पास है यह आप से पैसे की मांग करती है यह लोगे ना कि मांग कर रहा है और पैसे नहीं दोगे तो मैं टीसे नहीं दूना मैंने का सी उच अधिकारियों को सिकायत करूँगा मैं जी बिल्कुल धन्यवाद मोहन बोड़ोदया से वल्लब पाठेदार की रिपोर्ट